नमस्कार दोस्तों, Samvad में आप सभी का स्वागत है। जिस प्रकार से पूर्व में मैं मीडिया के इतिहास के बारे में, मीडिया की भूमिका के बारे में बताता आया, वैसे ही आज मैं बताने वाला हूँ कि देश की आज़ादी में मीडिया की क्या भूमिका रही। पूर्व में जब देश की आज़ादी से पहले जब अंग्रेज़ों का शासनकाल था, उस वक्त मीडिया किस तरह से कार्य कर रहा था और उसका आज़ादी में क्या योगदान रहा, ये जानने वाली बात है और इसको जानना भी ज़रूरी है, क्योंकि जब तक यह पता नहीं चलेगा कि मीडिया ने देश की आज़ादी में क्या भूमिका निभाई, तब तक आपके मन में मीडिया के बारे में पूरी जानकारी नहीं होगी। अधूरी जानकारी रही तो फिर इससे आप यह नहीं जान पाएंगे कि मीडिया का वास्तविक स्वरूप क्या है। मीडिया ने देश, मीडिया आज जो वर्तमान में आप सोशल मीडिया देखते हैं, जो प्रिंट मीडिया देखते हैं, जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया देखते हैं, यह मीडिया एक माध्यम है जो सूचनाओं का आदान प्रदान करता है। लेकिन इससे पहले केवल केवल सूचना का आदान प्रदान का माध्यम केवल प्रिंट था, अखबार, केवल अखबार की पत्रकारिता थी। वर्तमान युग में जो आधुनिक मीडिया है, इसमें सोशल मीडिया भी जुड़ गया है। पत्र, अखबार की पत्रकारिता के बाद, पेपर प्रिंट के बाद इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आया, फिर उसके बाद आपका सोशल मीडिया आ गया। अब आधुनिक डिजिटल मीडिया बहुत तेज़ी से है। लेकिन देश की आज़ादी से पहले किस तरह से भूमिका निभाई, वह सबसे बड़ा योगदान अखबारों का रहा, प्रिंट मीडिया का रहा, क्योंकि उस वक्त केवल प्रिंट मीडिया ही काम करता था। और देश की आज़ादी से पहले क्रांतिकारियों के मन में जो बिगुल फूका गया, जिस तरह से अंग्रेजों के खिलाफ यहाँ पर रणनीति बनाई गई, जो क्रांतिकारियों को जागरूक करने के लिए प्रिंट ने अहम भूमिका निभाई। अब मैं इसे मीडिया नहीं कहूँगा, अब मैं केवल प्रिंट की बात करूँगा और अखबार की बात करूँगा और अखबार की पत्रकारिता की बात करूँगा, क्योंकि देश की आज़ादी से पहले केवल सबसे बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका अखबारों की रही। देश आज़ादी से पहले जब अंग्रेजों के खिलाफ बिगुल फूंका गया तो सूचनाओं का आदान प्रदान अखबार था। लेकिन यहाँ पर एक सबसे बड़ी बात जो बताने वाला हूँ कि अंग्रेज अंग्रेजी भाषा जानते थे, इसलिए यहाँ जो भी योगदान रहा वह क्षेत्रीय अखबारों का सर्वाधिक रहा, क्योंकि अंग्रेजी में छपने वाले अखबारों को तो वह समझ जाते थे कि ये सरकार विरोधी गतिविधियों में शामिल है या सरकार के समर्थन में है, तो वह अखबारों पर रोक लगा देते थे। अंग्रेज सबसे पहले यह जानने की कोशिश करता था कि कौन सा अखबार सरकार के फेवर में है और कौन सा विरोध में है और किस तरह से हम लोगों की बुराइयां की जा रही हैं। लेकिन प्रिंट जो अखबार था वह क्षेत्रीय भाषाओं में आना शुरू हो गए थे।
जिस तरह से अवधी भाषा, ब्रज भाषा, भोजपुरी भाषा, हिंदी भाषा और कन्नड़, तमिल, मलयालम, सारी भाषाओं में जो अपने पूरे हिंदुस्तान के अंदर विभिन्न भाषाओं में आते हैं अखबार, उन सब में अखबार छपना प्रारंभ हो गए थे। और वह सभी अखबार डोर टू डोर खुद संपादक जो उनके मालिकान होते थे वह खुद बांटने का काम करते थे। और जिस समय अंग्रेजों को भनक लग गई कि अखबार उनके खिलाफ लिख रहे हैं, लोगों के मन में जागरूक कर रहे हैं और किस तरह से लोग जागरूक हो रहे हैं, अखबारों के प्रति प्रेम बढ़ रहा है, तो उनकी निगाह सख्त हो गई और उन्होंने सारे अखबारों के खिलाफ भी वह खड़े हो गए और सख्ती से पेश आने लगे। ऐसी स्थिति में सबसे बड़ा संकट उन संपादकों के ऊपर आ गया था जो अखबार में लिखते थे और जो अखबार छापते थे और फिर वह बांटते भी थे। तो जिस प्रकार से अंग्रेजों के खिलाफ अखबार खड़े हुए, सूचनाओं का आदान प्रदान किया, उसके लिए बड़ी मेहनत का काम था। क्रांतिकारियों की लिस्ट में बहुत योगदान क्रांतिकारियों का रहा, लेकिन बेसिक जो महत्वपूर्ण भूमिका रही, जो आधार भूमिका रही, वह अखबारों की भी कम नहीं थी। क्योंकि उस वक्त केवल क्रांतिकारी भी वही थे जो अखबारों में पत्रकारिता करते थे और बाद में उनके नाम क्रांतिकारियों की लिस्ट में भी आए, लेकिन कहीं ना कहीं वो किसी न किसी अखबार से जुड़े रहे। मैं यह भी बताने वाला हूं कि कौन से अखबार ऐसे थे जिनमें क्रांतिकारियों का जुड़ाव रहा और उन्होंने पूरे समाज में एक जागरूकता लेकर के आई और कैसे अंग्रेजों के खिलाफ पूरा समाज एकजुट करने में उन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। ऐसे ही जब प्रिंट का दौर था तो उस वक्त अखबारों को घर-घर पहुंचाने के लिए एक माध्यम बनाया गया। कहीं सामान के माध्यम से कागज जाते थे तो या फिर किसी आ, इस तरह से अखबार नहीं बांटे जाते थे जैसे आज की तारीख में आपके घर पर एक वेंडर अखबार डाल के चला जाता है। उस वक्त अखबार भी गुपचुप तरीके से निकलते थे और वह केवल क्रांतिकारियों के पास कैसे पहुंचाना है, लोगों के पास कैसे पहुंचाना है, और अखबार की प्रतियां बहुत कम होती थी और वह कागज जो अखबार थे वो या तो एक पेज, दो पेज या तीन पेज में छोटे-छोटे होते थे और उनको पहुंचाने के लिए क्रांतिकारी एक दूसरे के पास जाते थे। फिर जो पढ़े लिखे लोग थे उसे पढ़ने के बाद लोगों को जागरूक करते थे। कम्युनिटी, छोटी-छोटी कम्युनिटी में लोग इस तरह से संदेश वाहन, संदेशवाहक बनते थे। क्रांतिकारियों के लिए केवल अखबार एक ऐसा माध्यम था जो एकजुट करने के लिए, अपने संदेश को पहुंचाने के लिए था, क्योंकि रेडियो के माध्यम से पहुंचाया जा नहीं सकता था, रेडियो हर किसी के पास नहीं था और दूसरी बात, रेडियो सरकार के अधीन काम करता था।
और अखबार केवल ऐसा था कि प्रिंटिंग प्रेस में छपता था और छपने के बाद उसको ले डोर टू डोर धीमे धीमे एक हाथ से दूसरे हाथ, एक ही अखबार कई हाथों में गुजरते हुए उसको पढ़ने के बाद आगे, उसको पढ़ने के बाद फिर आगे जो ले जाता था फिर उसको पढ़ने के बाद आगे पहुंचाता था। इस तरह से अखबार अपनी भूमिका अदा करते थे। हालाँकि इस क्रांतिकारी की दौड़ में, इस क्रांति की लड़ाई में अखबार भी दब गए और उनकी आवाज़ भी धीमे धीमे दबा दी गई। लेकिन अखबारों ने अपनी जो भूमिका अदा की वह अतुलनीय है। आज मैं ऐसे तो सैकड़ों अखबारों ने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा की किसी न किसी रूप में, और वह अखबार अंग्रेजों के दमन के शिकार भी हुए। क्रांतिकारी उस अखबार को चलाते थे बिना खाए पिए, बिना एक टाइम खाना खा करके, केवल उनका काम था सूचनाओं को इधर उधर पहुंचाना और देश की आज़ादी में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। एक अखबार का विशेष जिक्र होता है, उसके बारे में मैं बताऊंगा। यह बात है कि जब प्रिंटेड अखबार आए थे तो उस वक्त एक अखबार आया था हिंदी का, जिसमें हिक्की के बाद, जो मैंने पिछले कार्यक्रम में बताया संवाद के कार्यक्रम में, कि हिक्की का द बंगाल गजट आया था, वह अंग्रेजी अखबार था और उसको अंग्रेजों ने बंद करा दिया था। उसके बाद हिंदी कानपुर का एक साहित्यकार थे पंडित जुगल किशोर शुक्ल, उनका एक अखबार आया था उदंत मार्तंड, उसने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। लेकिन इस तरह से सभी लोगों ने धीमे धीमे अपने योगदान क्रांतिकारियों के साथ मिलकर के देश की आज़ादी में बहुत योगदान दिया। लेकिन मैं एक ऐसे अखबार का जिक्र करूंगा जिसको जानना बहुत ज़रूरी है। अखबार है, ऐसे एक अखबार और भी है, अजीमुल्ला खान ने फरवरी सन अठारह सौ सत्तावन में एक अखबार लेकर के आए थे, पयाम ए आज़ादी नाम से अखबार शुरू किया। यह अखबार बहुत कम समय तक चला, लेकिन अंग्रेज इस अखबार की वजह से ठीक से सो भी नहीं पाए। अंग्रेज सरकार इतनी डर गई थी कि अखबार की कॉपियां जहां कहीं भी पाई जाती थी, जिस किसी के घर में पाई जाती थी, उसे गद्दार और विद्रोही समझकर गोली से उड़ा देने का ऑर्डर तक कर दिया था। आप सोचिए कितना क्रांतिकारी अखबार था। लेकिन इस तरह के अखबारों का योगदान धीमे धीमे समय के साथ लोग भूल गए और ना ही ये जान पाए। लेकिन मैं एक पत, एक अखबार का जिक्र करने वाला हूं जिसमें bhagatsingh, चंद्रशेखर आजाद, इन सब की महत्वपूर्ण भूमिका रही। अखबार था प्रताप। बहुत कम लोग जानते हैं कि bhagatsingh का प्रताप अखबार से बहुत बड़ा कनेक्शन था। वह अखबार गणेश शंकर विद्यार्थी का हुआ करता था, सुधारवादी नेता थे और bhagatsingh इस क्रांतिकारी अखबार में नौकरी करते थे।
bhagatsingh निष्पक्ष पत्रकारिता करते थे, क्रांतिकारियों की तरह से लिखते थे और उनकी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका रहती थी और जाना माना नाम bhagatsingh का आ गया था और जाना माना अखबार प्रताप अपनी तेजी पकड़ चुका था। bhagatsingh की चंद्रशेखर आजाद से भी मुलाकात इसी अखबार के माध्यम से ही हुई थी। इस अखबार में एक खास बात थी कि उस पर जो कुछ भी लिखा जाता था वह इतना ज्यादा एग्रेसिव हुआ करता था कि लोग उसके पढ़ने के बाद लोगों के अंदर जोश की भावना पैदा हो जाती थी। मटेरियल इतना जबरदस्त होता था उसका लिखा हुआ कि उसके पढ़ने के बाद लोगों को लगता था कि वाकई जो है क्रांति की जो जागरूकता है वो जबरदस्त आती थी। प्रताप अखबार, मैं बता दूं इसका नाम है प्रताप, इसकी सन 1913 में केवल 500 प्रतियां छपती थी, 500, और 1916 में तीन साल के अंदर 6000 कॉपी हो गई थी इसकी पूरे देश में। और 1919, फिर उन, सन 1919 में 9000 कॉपियां हो गई जो छपने लगी। और उसके बाद 1921 में रायबरेली में एक किसानों ने बहुत बड़ा आंदोलन किया था, उस आंदोलन का समर्थन इस अखबार ने किया और उसकी रिपोर्टिंग भी की। और इससे अंग्रेज इतने डर गए या ये कहें नाराज हो गए, अंग्रेजों की नाराजगी की सीमा इस अंदाज से लगाया जा सकता है कि उस समय 70 पैसे का एक किलो घी मिलता था और प्रताप अखबार पर 15,000 का जुर्माना ठोंक दिया। आप समझ सकते हैं कि यह अखबार क्रांतिकारियों के लिए कितना महत्वपूर्ण था कि इसमें अंग्रेज इतने डर गए इस अखबार की लेखनी से कि उन्होंने 15,000 का जुर्माना कर दिया उस वक्त जब 70 पैसे का एक किलो देसी घी मिलता है, जो आज 500 रुपए का मिलता है। आप अंदाजा लगा सकते हैं कि प्रताप अखबार कितना जबरदस्त काम किया। और सबसे बड़ी बात है कि प्रताप अखबार इकलौता ऐसे, ऐसा अखबार था जिसने दक्षिण अफ्रीका से लौटे हुए महात्मा गांधी को कोई नहीं जानता था, उनको भारत में एक विशेष पहचान दिलाने में इस अखबार की ही भूमिका थी। और इस अखबार के रिपोर्टर कौन थे? bhagatsingh. और 1925, मैंने आपको बताया 1919 में 9000 कॉपियां थी, 1925 आते आते गणेश शंकर विद्यार्थी जो इसके मालिक हुआ करते थे, संपादक हुआ करते थे, वह राजनीति में भी आ गए थे और तब के संयुक्त प्रांत आज के उत्तर प्रदेश के आला कांग्रेस नेताओं में शुमार भी थे। 1928 के लगभग, 1928 के लगभग bhagatsingh जैसे क्रांतिकारी नाम बदल बदलकर प्रताप में अपने लेख देने लगे थे, क्योंकि उनके नाम से लेख छपता तो अखबार पर आंच आ रही थी, तो वह अपना नाम बदल करके, लेकिन उसका जो मटेरियल हुआ करता था, जो खाका था, जो शब्दावली थी, जो भी उसके आंकड़े थे, ये सभी आंकड़े bhagatsingh के हुआ करते थे और नाम किसी और का हुआ करता था, तब अखबार में छपता था।
देश में उस समय क्रांति को देख करके अंग्रेजों की ने ये सोच लिया था कि ये कहीं ना कहीं नुकसान कर रहे हैं, तो उन्होंने खुद हिंदू और मुसलमानों जैसी राजनीति करके फूट डाल दी थी। और यह मामला भी दंगों तक अंग्रेजों का दिया हुआ था। उसके बाद प्रताप एक अखबार था जो सांप्रदायिक सद्भाव के हिमायती के तौर पर यह अखबार उभरा और इसने फिर लोगों को समझाने का कोशिश किया और इसके आर्टिकल के माध्यम से हिंदू और मुस्लिम नियंत्रण में आ पाए थे। लेकिन उसको सुलझाने और दंगे सुलझाने के लिए हिंदू मुस्लिम के जो दंगे हुए, गणेश शंकर विद्यार्थी की सन 1931 में हत्या कर दी गई। आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि हत्या करने के पीछे केवल यही वजह थी कि यह एकता गणेश शंकर विद्यार्थी इस अखबार के जरिए दोबारा ला रहे थे, लेकिन वह देश के दुश्मनों को अच्छा नहीं लगा और उन्होंने सन 1931 में गणेश शंकर विद्यार्थी की हत्या कर दी, क्योंकि वह जानते थे कि अगर यह इसके मालिक को मार दिया जाएगा तो अखबार भी मर जाएगा। और उसके बाद धीमे-धीमे अखबार ने खुद दम तोड़ दिया और आज़ादी के 70 सालों के बाद आज दिन तक प्रताप अखबार को कोई नहीं जानता। आप समझिए कि कई अखबारों ने बहुत भूमिका निभाई, देश की आज़ादी में बड़ा योगदान किया, लेकिन प्रताप अखबार एक ऐसा क्रांतिकारी अखबार हुआ करता था जो क्रांतिकारियों को तो साथ में जोड़ा ही और क्रांतिकारियों के लेख भी छपे, और उस अखबार ने हर उस दौर में अपनी भूमिका निभाई जिसमें देश दोबारा से खड़ा हो सकता था। इसी तरह से मैं आपको लगातार नई जानकारी देता रहूंगा और देश की आज़ादी में महत्वपूर्ण, क्योंकि बहुत सारे अखबारों की डिटेल थी, लेकिन प्रताप अखबार को मैंने इसलिए ज़रूरी समझा कि लोग नहीं जानते हैं और प्रताप, प्रताप अखबार का नाम आना ज़रूरी था, क्योंकि किस तरह से प्रताप अखबार ने अपना काम किया और कैसे वह यही प्रताप अखबार वही है जिसने महात्मा गांधी तक को रिप्रेजेंट कराया था और उनका नाम भी लोगों तक पहुंचाया। लेकिन आज प्रताप अखबार को कोई नहीं जानता। मेरी आपसे गुजारिश है कि देश की आज़ादी में मीडिया की इतनी ज़बरदस्त भूमिका थी कि वह भूमिका को भुलाया नहीं जा सकता है। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद जो सवाल है आपसे वह यह, क्या जिस तरह से देश के क्रांतिकारियों को सम्मान मिलता है उस तरह क्या अखबार जो देश की आज़ादी में भूमिका निभा रहे थे उनको भी सम्मान मिलना चाहिए? अगर आपकी तरफ से इस सवाल का जवाब हाँ या ना जो भी है वह कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। हिंदुस्तान पूछ रहा है और यह सवाल आपसे पूछ रहा है, जवाब भी आपको देना है। अगले प्रोग्राम में नई जानकारी फिर मैं लेकर के आऊँगा। तब तक के लिए नमस्कार।